हाँ जी बच्चे लोग कैसे हो आप लोग की पढ़ाई कैसी चल रही है उमीद करता हूँ कि अच्छी चल रही होगी और अच्छा ही करना है क्योंकि बोड एक्जाम आपके सामने खड़ा है और इस बार आपके लिए प्रस्तिती थोड़ा से बदल चुका है इसलिए अपनी तैयारी पूरी तरह से तंदरुस्त रखना है और आपकी तैयारी को पूरा करने के लिए आज हम फिर आपके सामने हाजिर है आज जो हम लोग बात करेंगे वह आपका पाइथा गोरस थियोरम की बात करने वाले बच्चों आप इसको ध्यान से देखिए कोई भी थियोरम ब बात करने वाले हैं आप लोग पहले पढ़ चुके होंगे पाइथा गोरस एक ग्रीक मैथमेटिसियन थे जिन्होंने हम लोगों को एक रिलेशन दिया था और रिलेशन था एच स्क्वाइर एक्वल टू पी स्क्वाइर प्लस बी स्क्वाइर यह रिलेशन हम लोगों को पा is 3 square 5 square 25 and 4 square 16 plus 9 that is 25 तो यह relation हम लोग पहले बहुत बार पड़ चुके हैं पर बच्चो आज हम लोग इस relation की बात नहीं कर रहे हैं आज हम लोग इसको प्रूफ करने की बात कर रहे हैं हम लोग आखिर कैसे मानें कि H square equal to P square plus B square होता है तो यह जो आपका लिया गया है topic आपका class 10th के similarity ट्रैंगल से लिया गया है और यह theorem बहुत important है बच्चा कई वार ऐसा होता है न कि exactly यही theorem आपके exam में आता है और उस समय आप लोगों के लिए बहुत यह आफ़त पहार बन जाता है अगर आप इसको नहीं समझते हैं तो आज अगर आप इस वीडियो को देखते हैं बहुत simple तरीके से मैं आपको समझाने वाला हूँ जिससे कि आप easily इस theorem को आप exam में करके आईए और 5 number कहीं नहीं जान आने वाला आपका तो चलिए हम लोग सुरू करते हैं इसको ध्यान से देखना तभी जाकर आप इसको समझोगे चलिए सुरू करते हैं तो इससे पहले आप लोग पढ़ चुके होंगे ट्रेंगल के बार में थोड़ा सा आइडिया देता हूं ट्रेंगल में तीन साइड और तीन एंगल होता है बच्छा साइड बन, साइड टो, साइड थरी और यह तीन एंगल है A, B और C इसी तरह से प्रूफ की बात करते हैं तो पाइथागोरस को प्रूफ करने का कोई एक तरीका नहीं है ऐसे बहुत सारे तरीका है जैसे यह भी एक तरीका है जो आपको ICAC 9th मे मिलेगा ये सब भी एक अलग अलग तरीका है बच्चा पर हम लोग जो प्रूफ करेंगे न ये इसकी बात करने वाले हैं हाइपोटेनस H square equal to sides मतलब P square plus B square that is on the base of बच्चा similarity हाज जी similarity की बात करने वाले हैं तो similarity के बेस पर हम लोग आज पाइथागोरस theorem को प्रूफ करेंगे बच्चा लोग तो ये ध्यान रखना है कि जब आपके class तेंथ के exam में अगर आपका question आएगा तो आपको और तरीका मत यूज कीजिएगा similarity मतलब similarity ही यूज करना है अगर दूसरा तरीका आप यूज करते हैं तो आपको number नहीं मिलेगा तो जो चीज पूछे और चीज आपको ध्यान रखना है और उसी तरीका से आपको प्रूफ करना है जो अभी मैं बताने वाला हूं तो हम लोग क्या करेंगे भी प्रूफ पाइथा गोरस theorem using concept of similar triangle आप लोग बच्चा लोग similar triangle पड़े होगे कि दो congruent triangle similar हो सकता है पर दो similar triangle congruent नहीं हो सकता है यह चीज आप पढ़ चुके होंगे तभी आप आई था गोरस theorem में होंगे इससे पहले आपका proportional जो आपका था basic proportionality theorem already आप पढ़े होंगे तभी आप यहां पर आएं और उन सब में क्या था similarity था कि अगर किसी triangle में बहुत सारा idea था बहुत सारा base था जिसके base पर दो triangle को हम लोग similar मानते थे तो यह सब आपका triangle एक दूसरे से similar हो सकता है basic in सब का side अलग-अलग हो तो सबसे पहले आपके book में क्या दिया रहेगा या आपके exam में क्या दिया है बच्छा लोग एक triangle होगा that is right angle triangle यह मेरा angle B है that is right angle triangle on B side 1 side 2 and that is hypotenuse hypotenuse तो आप लोग पढ़े होंगे कि 90 degree के सामने वाला जो आपका होता है side उसको hypotenuse करते हैं और यह मेरा क्या हो गया AC is hypotenuse तो हम लोग को प्रूफ क्या करना है तो according to this figure AC square equal to side 1 that is AB square और plus side 2 that is BC square तो बच्चा लोग आप लोग को clear हो गया होगा कि हम लोग को आज प्रूफ क्या करना है हाजी तो हम लोगों को जो प्रूफ करना है इसके लिए कुछ basic चीज जरूरी होता है क्या क्या दिया हुआ है और क्या हम लोगों को construct करना है वो बच्चा लोग आपको लिखना होगा तो हम लोग का क्या है तो हम लोगों का जो construction है वो लोगों को करना क्या होगा तो यह आपका construction हो गया है construction में आपको लिखना है ड्रॉय पर्पेंडिकुलर लाइन फ्रॉम राइट एंगल टुइट सपोजिट साइड यहां से हम लोग को बीडी एक पर्पेंडिकुलर देना है on AC और जैसे ही हम लोग पर्पेंडिकुलर देंगे पर्पेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री यह भी आपका 90 डिग्री और यह भी 90 डिग्री यहां पर हम लोग का और दूसरा ट्रेंगल बीडी सी अब यहां पर देखिए हम लोग को करना के आदे को बेसिक कॉंसेप्ट क्या लगाना है यहां पर पहले एक बड़ा ट्रेंगल था डैटीज ए बीसी ए बीसी बड़ा ट्रेंगल था अब जैसे ही हम लोग परपेंडिकुलर दिये हमारा यह दो राइट एंगल ट्रेंगल में चेंज हो गया एक ट्रेंगल आपका ए बीडी और दूसरा बीडी सी अब हम लोगों को करना क्या है हम लोगों को छोटा वाला जो ट्रेंगल है इसको भी सिमिलर कर देना है बड़ा वाला के साथ और जो इसमें जो बड़ा वाला ट और फिर से बड़ा वला ट्रेंगल ABC उसके साथ यह बड़ा वला ट्रेंगल तो यह हो गया ब्लू वला पार्ट और यह हो गया आपका ग्रीन वला पार्ट बच्चा लोग यहां पर देखिए इन दोनों ट्रेंगल की बात करें तो इन दोनों ट्रेंगल में एक चीज़ आपको 90 degree similarly इसमें भी आपको वही चीज मिलेगा angle B 90 degree and angle D that is 90 degree and angle C is common in both of the figure तो यह चीज हम लोग को मिल चुका है angle A is common और angle B equal to angle D equal to 90 degree angle C is common in these figures and angle B equal to angle D equal to 90 degree अब याद कीजिए कि हम लोग क्या पढ़ते थे similarity का क्रिटेरिया था ट्रिपल एंगल या फिर एंगल एंगल अगर है तो that is a similar triangle हम लोग भी इसकी बात नहीं करेंगे हम लोग सिर्फ और सिर्फ किसकी बात करेंगे ऑंगल ऑंगल का अगर किसी दो ट्रैइंगल का दो एंगल एकर similar है इसका मतलब है कि दोनों ट्रैनिल सिमिलर होगा और इस मिमें सब्बसरदे देखें तो यह दोनों ट्रेंगल और इसके साथ एक और जो ट्रेंगल बोग आर सिमिलर ट्रैंगल तो यह हम लोग को मिल चुका है यह राइंगल ये ट्रैंगल सिमिलर यह बच्छलो किकलीर होना अचिए कि सका ओरियेंटेशन उलोत सह कीलिये होना चिए है यह आपका पर हैश्ण यहीं घॉटेनस एक लिश्ट वाले इंगल D आपका 19 इसका मतलब है कि हम लोग का जो रेशियो बनाना है according to orientation, अलग-अलग different orientation लेंगे तो आपका similarity proof नहीं होगा, इसका मतलब है कि angle B और angle D आपका common होना चीए, तो हम लोग क्या करेंगे, उस figure को उस तरह से arrange कर देंगे कि orientation आपका क्या हो जाए, बराबर हो जाए, तो कुछ इस तर common यहाँ पर A और A आपका common था, यहाँ पर भी आपका C और C common है, इसका मतलब है कि triangle ABC similar to triangle ABD, छोटा वाला triangle विच्चाई, इसकी बात किये, कि यह triangle बड़ा वाला का क्या है, similar है, similarly जो green वाला पार्ट है, वो भी बड़ा वाला का क्या है, similar है, और यहाँ पर दोनों में एक च ABC, इसका मतलब क्या है, कि आपका ADB और BDC भी क्या होगा, similar triangle होगा, चलिए आगे चलते हैं, तो similarity का properties आपको पता चल गया होगा, अगर orientation हम सेम कर चुके हैं, इसका मतलब होगा, AB by AD, ABY AD, equal to ACY AB, equal to BCY, BD, हैं न, क्योंकि orientation बराबर है आपका, इसका और इसका ratio, इसका AC का और इसका ratio, और इसका ratio, और इसका ratio, और इसका ratio, एक और इसका ratio, होगा बराबर होगा किस बेस पर तॉन दा बेस ओफ सिमिलरिटी सिमिलर्ली यहां पर भी होगा एबी बाई बीडी यहाँ पर भी आपका ये और ये ये और ये और ये आपका क्या होगा बच्चा similar होगा अब इसके बाद हम लोग को करना क्या है ये चीज हम लोग का चुका है अब हम लोग को लाना क्या है तो हम लोग को लाना है AC square equal to AB square और plus BC square अब हम लोग को देखना क्या है कि किस base पर AB square या AC square या BC square लाया जा सकता है तो इन दोनों में AB और AB common है इसका मतलब है कि इन दोनों को cross multiply करें तो हमारा AB square आ सकता है इन दोनों में BC और BC common है इसका मतलब cross multiply अगर हम करें तो हमारा BC square भी आता है तो फिर देर किस बात की हम लोगों को cross multiply कर देना है cross multiply करने के बाद हम लोग का क्या गया तो AB square इन दोनों को equal to AD into AC similarly BC square equal to DC into AC अब यहाँ पर क्या करना है हम लोगों को आ चुका है AB square and BC square यहाँ पर देखिए AB square and BC square यह दोनों क्या है add है तो यहाँ भी क्या करना है हम लोगों को इन दोनों को add कर देना है equation 1 and equation 2 इन दोनों को add करेंगे तो हमारा right side का जो है वो चीज को हम क्या कर सकते हैं ला सकते हैं तो add करने के बाद हमारा क्या गया तो AB square plus BC square equal to AD into AC यहाँ पर AD into AC और plus DC into AC यह वाला चीज़ इसका मतलब इन दोनों में AC common है तो हम लोग लिख सकते हैं न? AC common AD plus DC दोनों में AC आपका क्या है? common है अब यहाँ पर आप देखिए AD plus DC AD यह वाला और plus DC यह वाला अगर इन दोनों को add करेंगे तो क्या आएगा? AC आएगा इसका मतलब AC into AC और हमारा क्या आगया? AC square तो अभी हम लोग क्या किये थे? इन दोनों को add किये थे इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब AB square plus BC square equal to हम लोग का यहाँ पर क्या आया? AC into AC it means AC square और यह बच्चा लोग हम लोग Pythagoras theorem को proof कर दिये on the base of similarity that is taken from the 10th class CBSE आप लोग इसको अच्छे से समझ कर कीजिएगा exam में बहुत important है कई वार ऐसा होता है कि exactly आपको theorem ही proof करने के लिए देता है और उस case में अगर आप basic concept को नहीं समझेंगे तो आप गलती कर सकते हैं इसलिए concept को समझना ज़रूरी है तभी आप सही कर सकते हैं चलिए इसी तरह से आप बने रहिएगा हमारे साथ contact में रहिएगा touch में रहिएगा और हम आपके लिए wish करते हैं कि आपके exam में अच्छा number आए